तो इस पूरे पर ग्रीसिंग बगएर देखो एक दम कंप्लीट हुगी है बिलकुल देखो अंदर अंदर तक मैंने इसमें ग्रीसिंग डाल दिया और पूरे तार में पूरे इस पर लोहे पर साइड साइड में तो हलो भाई मेंगों पधोस्त थर्ष और आज किस फीडियो में मैं करने जा रहा हूं इस गाड़ी की पावर विंडो की सर्विसिंग ठीक है तो तो सर्विस करने का कुछ में ड्य Rabb od एँ हम रोघ तो ईसे करके नौर्मल उपर हो गया करें यह तो यह यह अपण तो कि ऐसे को रहे है यह को पिर एख़ए वालिखे ह courts प्र तो में गया है शीशा पूरा नीचे चला तो जाएगा लेकिन इसकी वज़े से हैं न मोटर फुक ने की थोड़ी से दिक्कत होती है कि शीशा पूरा नीचे आ गया और यह बटन भी के ऐसा यह कई बार ऐसे ध्यान भी नहीं जाता कि पूरा बटन नीचे रहे गया ठीक है तो एक मदब जान लगड़ी है इसमें और नीचे का देखो जैसे मैं आप अब यसे मुझे तो पता है कि नीचे अटका रह जाते तो मैंसे घरता हूं अब कोई भी बैटता है उसे नहीं पता ना वह ऐसे गया से छोड़ देता है यसे यह चीज करता है तो इसकी करते हैं फटा-फट से शुरुआत और इसके जो डोर पैनल है पूरा पूरा ये खोल लेता हूं पहले मैं उसके बाद दिखाते हैं इसमें क्या कुछ कड़ने के लिए ज्यादे कुछ करना नहीं पड़ता है लॉक होते हैं और ये दो तीन नट होते हैं एक नट जै और बागी लॉक लगे होते हैं बस खेंच तो उसे पगड़के ठीक है अब देखो पैनल तमाने इसका खोल लिया ठीक है एक बारी देखो मैंने पैनल खोला इसमें जंग देखने दरो आज अज़िए मतलब दर्वाजा गल के बिल्कुल यह खतम पड़ा है कुछ इसमें है यह नहीं देख रहो यहां से टूट टूट के पूरा नीचे गिर गया वह पूरो में जंग देख लो नीचे तो पूरा पूरा गला पड़ा है जिसे बोलते हैं नहीं देखो फिलाल बात करते हैं कि इसकी पावर विंडो का सिस्टम है खुलेगा कैसे ठीक है यह चीज़ चेक करो जा रहा है यह जो इसकी रोड जा रही है ने स्टील की जो भी है यह उतार के हमें थोड़ी सी नीचे लाने पड़ेगी इससे सीशा कनेक्टिड होता है ने तो यह पहल काने के बाद नट खोल दूँगा और फिर यह बहार आ जाएगा निकल के फिर यह थोड़े बहुत पेच वगरा खोलने पड़ेंगे इसके ठीक है सबसे पहले इसमा स्विच कर लेता हूं उसको नीचे उतारता हूं ठीक है तो भी देखो इसको मैंने इस सेगर नट कर दिय ठीक है अब इस सीशे को नीचे उतारता हूं जड़ा यह देखना है एक नट यहां का दिखाई देगा अभी इस से एड़ कर रह रहा है थोड़ा सा नीचे चलो बस ठीक है अब यहां का भी नट खुल जाएगा पेच कस्वाइश बड़ी असानी से और यहां का भी नट अब जो अपना फ्रीम है इस फ्रेम में लगे होता है पेच एक पेच यहां एक पेच यह यहां यहां लापने बस्ता हो बता हुए जाद पहले खूल रखावी है इसका निया पे एक नट यहां पर और इसके नीचे नट लग रहे हैं एक दो और भी में लकुल अलग हो जाएगा ठीक है तो एक बार यह को यह खोल लेता हूं इसको सदीयह खंब ऐसे निकले गए और खुले जाओ ने तो रखें घराब होगो यह पूरी ग्रीस तो इसके लिए आगर नहीं से पहले टिशूव पर लेले ना ठीक है उससे जितनी भी पूरानी ग्रीस है ना यह सारी की सारी साफ कर दे गवारी देखो मैं तार से खिंच जेता हूं जैसे इस तरह से यह देखो ठीक है इसी तरह से पूरे तार की ग्रीस उतार देने पुराने वाली और एक बार यह चीज़ चेक करो अभी यह मोटर लगी हुई है इसमें ठीक है तो इसको मैं आगे पीछे करने कोजिश करूँ ना यह देखो यह कहीं नहीं होएगा ना आगे ना पीछे तो भई इस पूरे साथ साथ मैं यह तीनों नट और खोल लेता हूं यह पूरी मोटर यहां से रिमूव कर लिता हूं उससे क्यों होएगा न यह ऊपर नीचे अच्छी तरह से ट्रैवल कर पाएगा भी के मोटर लगी हुई है तो उसको जैसे यहां पर जाम है बिल्कुल ट्र यह आगे पीछे यह प्रॉपर भूम रहा है अब इससे क्या होएगा यह अंदर लूप बना होता है पुरा वायर का इसमें देखो जितना यह अंदर जो वैसा वायर है ना जो पुरानी ग्रीस है वह सारा भी बाहर आ जायाएगा विससे यह होएगा ठीक है और यहां से जम हम नया वह क्या कहते हैं ग्रीस लगाएंगे वह सारा अंदर वी चला जाएगा तो यह बैनिफिटेश ठीक है तो एक बार यह जितना भी ताहर ने देखो जितना भी ग्रीस निकल के आ रहें अंदर से इस सारा पुराना ग्रीस एक बड़ टीशू पर साफ करता हूं उसका जिसमें लगाने शुरू करेंगे हम नया वाला ग्रीस ठीक है तो अब यह चीज देखो पूरी की पूरी यह गंदी ग्रीस है जो इसमें निकाली है ठीक है देखो टीशू पर पर बढ़ गया तो फैर उसी चीज़ों सैड कर देते हैं यह अपने दूसरे वाली ग्रीस ऐसी तैसले के बाद मेया करणा एक बार यह बारी सै नीच्प स है मैं कहा लगाना लगानी अ पार पर हां तक लिए बाद सा आगे पीछे और कर लेना इस चीज़ को आगे पीछे ताकि अंदर तक चली जाए इसमें और साथ ही मैं इस स्टील के इस पर होड लगाना है कि यहां पर यहां पर क्योंकि इस स्सेक्व demiş प्लाbene कर लिए इस मैंने काफ कि उत्यूंत काल के तो है कि यह दिख रहे है इस पूर पर मेलए लेकिन सर्दी श्रम्न lover पर जहां अपने प्लास्टिक का समान ट्रेवल करेगा ठीक है तो एक बार ही मैं जरा तार पर लगा देता हूं यहां कुछ इस तरह से अपने आप हो एक बार है तो एक बार ही मैं आप हमें झाल करा दो होगार का समान। तो इस पूर पे ग्रीसिंग वागेर हो देखो एक दम कम्प्लीट हो ये विलकुल मैं अच्छी तरह में ग्रीस कर दिया अम प्सक्राइब तो इसके होना हो इसके इंदम काउं ग्रीस सठेक हो एक पर इसविच को और चेक करता हूं उसमें क्या दिक्कता आ रही तो ये वहांतरी इसकी कि भी और जैगिंग करते हैं क्या दिक्क्त आरिया ठीक है क्यों ऐसे नीचे अटक जाता है जैसे की अभा टक गया रीवां तो जए इसमें है निए थोड़े छोटे मोटे से लोक होते हैं इसे खोलते हैं यह भार जाए बढ़ आ हैं तो इसमें से यह तो मैंने निकाल लिए कि फ्लैश उन पर देता हूं ये देखना जो पता नीजया इसी में ये टक रहा है क्या दिक्कत है है यहाँसे भी ठीक रहा है मझें दिक्कत लगने ही तरह रहा हूं ठेक मीचे गड्रों ठेक ऑर एकदम प्रोपर चटक चटक आवाद आ सारी है यहां से ने देखो मुझे कुछ scratch ने जरा रहे हैं यह गिसरा हो जैसे और यहां पर यह देखो तो यहां रही है यहां पर यहां सी को किस तरफ तब यहां से इसको six कर दें और प्र देखता हूं अटक रहें ऊटक रहें तो भलन देखता हो तो मोटर की भो प्ो प्रॉजय गपीति ओतात हैं तो भी ये फ्रेम वगएर में तो पूरा सेट हो गया अब एक बार ये जो मोटर का इसका कपलर रहने कपलर रोड इसमें लगा दिता हूं उसके बाद शीशे को नीचे करके शीशे को और कस दिमगा ठीग है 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 अजया अब करने कंई है है अब और करण बार कर दिमगा कैंगा रॉजार का अब कर दो कि देए और कॉलाम है अच्छी तरह सेट कर दिया है वापस और एक बार शीशा खोल बंद करके दिखाता हूं जो रहा है कि देखो खोल ला या निया तरह से विड़ी वीडियो और आपको अच्छी लगी तो थोड़ा से कमज़ोर है पहले से तो ठीज है लेकिन थोड़ा सा है खेर कोई नहीं और जैसे मैं स्षीच की बता रहा है देखो सुच मेने साफ से थोड़ा सा घिस दिया अब देखो बिल्कुल भी मिन्य तो यह इतियाज कि वीडियो वीडियो कर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को कर देना सब्सक्राइब मिलते हैं और नई वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई